किसानी की काम करते हैं और हम लोग के घर में पानी का भी व्यवस्था ना है कोई सिंचाई का, और हम लोग गंदे पानी पीते हैं और जैसे हम लोग बहुत गरीबी झेलना पड़ता है। खेती वही धान और मकई यही सब करते हैं और दूसरा फसल होता नहीं है, आलू लगता है और गर्मी में कोई फसल नहीं, केवल बरसाती फसल लगता है। बाकी समय हम लोग वही लकड़ी जो है सूखा लकड़ी बाज़ार में बेचते हैं और हम लोग अपने राशन पानी के लिए खाते हैं उसी से। कर्जा तो है दस हज़ार रुपया, लेकिन हमारा अभी छोटा छोटा बच्चा है तो हम घर से बाहर कहीं नहीं जा पा रहे हैं। कर्जा यही महाजन अपना अगल बगल से लेते लिए थे, कल आदमी से लिए थे। मेरा बच्चा बीमार था, उस समय में कर्ज हो गया है और हम लोग को ज़मीन भी बहुत कम है और इस अवस्था में हम लोग को कुछ भी हम लोग को सरकारें सुविधा नहीं दी जा रही है।
बिहार राज्य से आते हैं और हम खेतियों में काम करते हैं, कृषक हैं और खेती का जो हालात है उसको महसूस करने की चीज़ है कि खेती के हालात इस मायने में सबसे खतरनाक है दुनिया। खेती के जो हालात है आज उसको देखने के बाद पता चलता है कि धरती पर कुछ भी काम करे लेकिन खेती नहीं करे। मेरे पास ज़मीन जो है दो बीघा ज़मीन है, उसके साथ साथ बटाई करते हैं हम। जब अनाज जब उत्पादन करते हैं, हमने बैंक से कर्जा के सी सी लेंगे ना, हमने खेती में के लिए के सी सी लिया। हम पिछले बार जो है पचास हज़ार रुपया लोन लिया, टमाटर उत्पादन किया तो बाजार में बेचने गए तो कहा कि कोई रेट नहीं है। कहा कि दादा मोरे मैं कर्जा लेके यहाँ पर ही खेती किया है, वहाँ व्यापारी बोलता है बाजार में एक रुपये, हमारी कौन सी मजदूरी मिलेगा एक रुपये। हमारे खेत खलिहान से जब चल जाता है तो आज हम बाजार में देखते हैं टमाटर का जो रौनक और उसका पूछते हैं मूल्य तो पचास से साठ रुपया बताता है। जो नीतियाँ बनाती है आम लोगों के लिए, जो किसानों के लिए अभी तक कोई नीतियाँ नहीं बना पा रही है, जबकि उसके पेट के ज्वाला वह शांत करता है।
अंबर में चाहे कौन, अंबर में चाहे कौन, पंख से जुदाई।
मध्य प्रदेश से जिला धार से आए हैं। हमारा गांव, हमारे मध्य प्रदेश के कुछ गांव है, दो सौ इक्यानवे दो सौ बानवे गांव है और एक नगर धर्मपुरी जो सरदार सरोवर से डूब प्रभावित है और उसी के कारण हमें बहुत दिक्कतें हो रही है। वैसे तो हम खानदानी किसान हैं, वहाँ के किसान कोई समाज अन्य समाज के लोग रहते हैं, एक समाज के लोग नहीं रहते, सारा किसानी करते हैं। उसमें साठ परसेंट लोग मजदूर भी है, उनको भी किसानों की गिनती में माना जाता है। यहाँ हम इसलिए आए हैं कि सरकार हमारी फसल का, जो खेत में हम काम करते हैं, बारह महीना फसल पकाने का काम करते हैं, जब फसल बेचने के लिए मार्केट में ले जाते हैं तो उसका भाव सरकार सही नहीं देती।
आ, मैं हरियाणा प्रांत के जिला हिसार से आया हूँ। मैं एक मध्यम किसान हूँ। मेरे सात एकड़ ज़मीन है, जिसमें से तीन एकड़ ज़मीन सिंचित है, नहर के से सिंचाई होती है, और चार एकड़ ज़मीन बालू मिट्टी का रेतीला टिब्बा है जिसमें बरसात जब अगर होगी तो फसल होती है। तीन एकड़ में जो नहर है वो बयालीस दिन में सात दिन चलती है, उसके बाद बयालीस दिन फिर बंद रहती है, फिर सात दिन पानी आता है। इस तरह उसके भरोसे भी कि हम लोग खेती नहीं करने पाते। ज़मीन में नीचे का पानी एकदम से खारा है, वो उसको अगर ट्यूबवेल खोद के हम पानी लगाते हैं तो फसल जल जाती है उससे। तो हम भगवान के भरोसे ही खेती करते हैं। आज खेती घाटे का सौदा है। हमारे बच्चे खेती नहीं करना चाहते, वो बोलते हैं हम चपरासी भी लगेंगे तो पूरी ज़मीन बे, बेच के उसका पैसा दे के चपरासी लग जाएंगे, किंतु खेती नहीं करेंगे। खेती इतना घाटे का सौदा है। हम किसानों के दुख से आंखों में पानी आता है। इतनी बुरी हालत है किसानों की। आत्महत्या पचास बावन आत्महत्या रोजाना, चौबीस घंटे खेत में काम करते हैं, रात रात को भी अंधेरे में भी सांप पाँव के नीचे से निकलता है, और फिर भी फसल बेचने के बाद साल में सिर के ऊपर कर्जा चढ़ा आता है। बच्चों को पढ़ा नहीं सकते, शादी नहीं कर सकते बच्चों की। आज किसानी के बारे में इतना ही बोल सकता हूँ कि इस Modi सरकार ने, पहले के प्रशासन भी किसानी के लिए इतने नहीं थे, किंतु यहाँ तक पानी था, अब यहाँ तक पानी चला गया, ख़त्म हो गई है किसानी।